भारत में करोड़ों यात्री रोजाना यात्रा के लिए भारतीय railway का प्रयोग करते हैं, चाहे ऑफिस जाना हो, अपने घर या रिश्तेदारों के घर जाना हो। भारतीय रेल नेटवर्क विश्व का तीसरा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। जय हिंद दोस्तों, आपके अपने YouTube channel total train info के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक कर लें, जिससे आपको railway की जानकारी का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। चलिए ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा आप थंबनेल से समझ गए होंगे कि आज हम बात करने वाले हैं भारत के 10 सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशनों के बारे में, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। हो सकता है आपका फेवरेट स्टेशन इस लिस्ट में हो। तो चलिए बात करते हैं वीडियो के बारे में।
Three six three two zero.
Number 10 पर आता है nagpur junction, जिसका कोड ngp है। ये स्टेशन मध्य railway जोन के द्वारा ऑपरेट किया जाता है। नागपुर में टोटल 8 प्लेटफॉर्म हैं और यहाँ से 13 ट्रैक निकलते हैं। यहाँ पर 225 से ज़्यादा ट्रेन हॉल्ट लेती हैं, जबकि लगभग 20 ट्रेन यहाँ से शुरू होती हैं और टर्मिनेट होती हैं। यहाँ से रोजाना एक लाख पिचासी हज़ार से ज़्यादा पैसेंजर यात्रा करते हैं। नंबर 9 पर है पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, जिसका कोड ddu है। ये स्टेशन पूर्व मध्य railway जोन के द्वारा ऑपरेट किया जाता है। दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन पर टोटल 8 प्लेटफॉर्म हैं और यहाँ से 23 ट्रैक निकलते हैं। यहाँ पर 325 से ज़्यादा ट्रेन हाल्ट लेती हैं, जबकि लगभग 15 ट्रेन यहाँ से शुरू होती है और टर्मिनेट होती है। यहाँ से प्रतिदिन 3 लाख से ज़्यादा यात्री यात्रा करते हैं। नंबर 8 पर है महाराष्ट्र का एक और स्टेशन kalyan junction, जिसका कोड kyn है। ये स्टेशन मध्य railway जोन के द्वारा ऑपरेट किया जाता है। kalyan junction में टोटल 8 प्लेटफॉर्म हैं और यहाँ से 9 ट्रैक निकलते हैं। यहाँ पर 600 से ज़्यादा ट्रेन हाल्ट लेती हैं, जबकि लगभग 100 से ज़्यादा ट्रेन यहाँ से शुरू होती हैं और टर्मिनेट होती हैं। बात यात्रियों की करें तो यहाँ से 3,50,000 से ज़्यादा यात्री प्रतिदिन यात्रा करते हैं। नंबर 7 पर है उत्तर railway का नई दिल्ली रेलवे स्टेशन, जिसका कोड ndls है। नई दिल्ली में टोटल 16 प्लेटफॉर्म हैं और यहाँ से 18 ट्रैक निकलते हैं। यहाँ पर 150 से ज़्यादा ट्रेन हाल्ट लेती हैं। इनसे लगभग 100 ट्रेनें लंबी दूरी की है, जबकि 100 से ज़्यादा ट्रेन यहाँ से शुरू और टर्मिनेट होती हैं। बात यात्रियों की करें तो यहाँ से प्रतिदिन 5 लाख से ज़्यादा यात्री यात्रा करते हैं। नंबर 6 पर है chennai central railway station, जिसका कोड है mas। ये स्टेशन दक्षिण railway जोन के द्वारा ऑपरेट किया जाता है। chennai central में टोटल 17 प्लेटफॉर्म है, जिसमें से 5 प्लेटफॉर्म चेन्नई सबर्बन टर्मिनल के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। यहाँ से 17 ट्रैक निकलते हैं। ट्रेन की बात करें तो यहाँ पर लगभग 20 ट्रेन रुकती हैं, लेकिन यहाँ से 70 से ज़्यादा ट्रेन शुरू और ख़त्म होती है। यहाँ से 6,50,000 से ज़्यादा यात्री प्रतिदिन यात्रा करते हैं।
नंबर पाँच पर है भारत की राजधानी का दूसरा मुख्य स्टेशन delhi junction, जिसका कोड dli है। ये स्टेशन railway के उत्तर जोन द्वारा संचालित किया जाता है। पुरानी दिल्ली में टोटल 16 प्लेटफॉर्म हैं और यहाँ से 18 ट्रैक निकलते हैं। यहाँ पर लगभग 75 ट्रेन हाल्ट लेती हैं, जबकि 100 से ज़्यादा ट्रेन यहाँ से शुरू होती हैं और टर्मिनेट होती है। यहाँ से आठ लाख पचास हज़ार से ज़्यादा यात्री प्रतिदिन यात्रा करते हैं। नंबर चार पर है kanpur central railway station, जिसका कोड cnb है। ये स्टेशन railway के उत्तर मध्य जोन द्वारा संचालित किया जाता है। कानपुर में टोटल 10 प्लेटफॉर्म हैं और यहाँ से 28 ट्रैक निकलते हैं। यहाँ पर 350 से ज़्यादा ट्रेन हाल्ट लेती हैं, जबकि लगभग 50 ट्रेन यहाँ से शुरू होती हैं और लगभग 50 टर्मिनेट होती है। यहाँ से प्रतिदिन 10 लाख से ज़्यादा यात्री यात्रा करते हैं। नंबर तीन पर है howrah junction, जिसका कोड hwh है। ये स्टेशन railway के पूर्व जोन द्वारा ऑपरेट किया जाता है। हावड़ा में टोटल तेईस प्लेटफॉर्म हैं और यहाँ से 25 ट्रैक निकलते हैं। यहाँ से लगभग 350 ट्रेन शुरू होती है और इतनी ही ट्रेन टर्मिनेट होती है। इन ट्रेनों में 10 लाख से ज़्यादा यात्री प्रतिदिन यात्रा करते हैं। नंबर दो पर है कोलकाता का ही दूसरा स्टेशन सियालदह, जिसका कोड sdah है। ये स्टेशन railway के पूर्व जोन द्वारा ऑपरेट किया जाता है। सियालदह में टोटल 21 प्लेटफॉर्म हैं और यहाँ से 28 ट्रैक निकलते हैं। यहाँ से लगभग 360 ट्रेन शुरू होती है और इतनी ही ट्रेन टर्मिनेट होती है। यहाँ से प्रतिदिन 12 लाख से ज़्यादा यात्री यात्रा करते हैं। अब बात करते हैं नंबर एक की। नंबर एक है स्टेशन मुंबई का Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus railway station, जिसका कोड csmt है। ये स्टेशन railway के मध्य जोन द्वारा ऑपरेट किया जाता है। विक्टोरिया के नाम से मशहूर इस स्टेशन में कुल 18 प्लेटफॉर्म हैं और यहाँ से 40 ट्रैक निकलते हैं। यहाँ से लगभग 650 ट्रेन शुरू होती है और इतनी ही ट्रेन टर्मिनेट होती है। बात यात्रियों की करें तो यहाँ से 14 लाख से ज़्यादा यात्री प्रतिदिन यात्रा करते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोगों में से यदि किसी ने इन स्टेशनों से यात्रा की हो या यहाँ गए तो अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसमें से आपको कौन सा स्टेशन पसंद है और क्यों, या किसी स्टेशन की डिटेल वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हमें Instagram पर फॉलो करना भूलें। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।